इरान के राज़पती इब्राहिम रईसी की रविवार को हेलिकॉप्टर क्रैश में मौत हो गई उनके साथ इस दुरगटना में इरान के विदेश मंत्री होसेन अमीर अब्दुलियान की मौत हो गई रईसी की मौत पर दुनिया भर के लोग दो धड़ों में बटे हैं कुछ लोग उनके मौत पर जश्ट मना रहे हैं तो कुछ उनकी मौत को संदिक्द मान रहे हैं उनकी मौत के पीछे इसराइल का हाथ माना जा रहा है रैसी की मौत के पीछे इसराइल का हाथ कहे जाने के बाद रूस भी इस मामले में खुल कर सामने आ गया है क्योंकि रूस अमेरिका के बीच चल रहा तनाओ किसी से चिपा नहीं है यही वज़ाए कि कुछ लोगों का मानना है कि आगर इसके पीछे इसराइल का हाथ है तो कहीं न कहीं इसमें अमेरिका की भी भूमिका है क्योंकि अमेरिका और इरान की भी पुरानी दुश्मनी है रूसी राज़्टपती ब्लादिमिर पुतिन ने कहा है कि जिस हेलिकॉप्टर दुर्गटना में इरानी राष्टपती इबराहिम रैसी और अन्यधिकारी मारे गए हैं उस दुर्गटना की जाँच में इरान की मदद करने के लिए रूस तयार है पुतिन ने संसत के निचले सदन के अध्यक्ष के साथ एक बैठक में कहा कि यदि हमारे सायोगियों को इसकी जरूरत है तो हम इस दुरगटना के कारों की जाच के लिए उन्हें विशेस सहायता प्रदान करने के लिए तयार है इसी दौरान उन्होंने रैसी के अंतिन संसकार में शामिल होने के लिए इरान की अपनी यात्रा से पहले बैठक में रैसी की मौत को बड़ी खशती बताया पुतिन ने कहा कि वो वास्तों में एक विश्वस्नी और आत्मविश्वास से लब्रेज व्यक्ती थे जो हमेशा अपने देश के राष्ट्रे हितों के लिए काम करते थे पुतिन ने कहा कि वो अपने शब्दों के पक्के बखती थे और उनके साथ काम करना खुशी की बात थी हाला कि पुतिन ने प्रतिग्या की कि रूस इरान के साथ अपना सहयोग जारी रखने के लिए तयार है क्योंकि दोनों देशों ने रईसी के दोर में भी एक दूसरे का सहयोग किया था उन्होंने कहा कि हम अपनी तरफ से रूसी इरानी संबंदों को इसी तरह जाली रखने की पूरी कोशिश करेंगे आपको बता दे कि पुतिन और रईसी की अंतिम बैठक साथ दिसंबर 2023 को रूस में हुई थी इससे पहले उन्होंने एक आउनलाइन ब्रिक्स शिकर सम्मेलन में भाग लिया था सितंबर 2022 में समरकंद में शरंगाई सहयोग संगठन S.E.O. शिकर सम्मेलन के मौके पर दोनों राष्टपतियों ने कहा था कि उनके देशों के बीच सभी ख्षत्रों से सक्रिय रूप से सहयोग हो रहा है दोनों निताओं के बीच फोन पर आखरी बार 16 अप्रिल को बाचीत हुई थी आपको बता दे कि रैसी का हैलिकॉप्टर 19 मई को इरान के पुर्वी अजरबेजान प्रांथ में दुरगटना ग्रस्त हो गया इसमें इरान के शिर्स राजनई होसेन अमीर अब्दुलाहियन पुर्वी अजरबेजान के गवर्नर मालिक रहमती सहीत राष्टपती के सुरक्षा से जुड़े लोग भी विमान में श्रामिल थे दुरगटना में पांच यात्रियों और चालक दल के तीन लोगों की मौत हो गई हाला कि दुरगटना के कारों की जाँच के लिए एक जाँच पैनल गठिद किया गया था फिलाल रहिसी की जगा उप राष्टपती मुखबर इरान के कारवाहक राष्टपती बने हैं 23 जून को राष्टपती का चुना होता है इसके बाद अगले राष्टपती का चुना होगा